हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar 786 में। आज हम एक और TAROT CARD READING कर रहे हैं और इसमें देखने की कोशिश करेंगे आज सुबह आपके पार्टनर आपके लिए क्या फील कर रहे थे, उनकी CURRENT FEELINGS क्या थीं, वो आपके बारे में क्या सोच रहे थे, यही देखने की कोशिश करेंगे। ओके, जब तक मैं कुछ कार्ड्स निकाल रही हूँ आपके लिए, आप अपने पर्सन को विजुअलाइज करते रहें और पॉजिटिव माइंड के साथ इस रीडिंग को देखें। ये रीडिंग जनरल है, COLLECTIVE लेवल पर है, TIMELESS है और सभी ZODIAC SIGNS के लिए रहने वाली है। आपका जो भी ज़ोडिएक साइन है, ये रीडिंग आप सभी के लिए रहेगी और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। आप मेल हैं, फीमेल हैं या फिर आप मैरिड, अनमैरिड जो भी हैं, आप इस रीडिंग को देख सकते हैं और जिसके लिए भी आप इस रीडिंग को देख रहे हैं उसे विजुअलाइज करते रहें और पॉजिटिव माइंड के साथ इस रीडिंग को देखें। ओके, यहाँ हमने कुछ कार्ड्स निकाल लिए हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं बॉटम में जो कार्ड आया है हमारे पास। बॉटम ऑफ द डेक जो कार्ड आया है वो आया है द एम्प्रेस और बाकी सारे जो कार्ड्स आए हैं वो आए हैं six of swords, queen of wands, ace of wands, knight of wands, king of pentacles and the magician. आज मुझे यहाँ एक ऐसे पर्सन की एनर्जी नज़र आ रही है जो अपनी मदर की वजह से या फिर अपने फादर की वजह से काफ़ी परेशान है और ये पर्सन इस वक्त किसी मुश्किल वक्त से गुजर रहा है, जिसकी वजह से ना ये रिलेशनशिप से भी भाग रहे हैं और अपने करियर में भी इनका मन नहीं लग रहा है। ऐसा नहीं है कि इस पर्सन की लाइफ में किसी भी चीज़ की कोई कमी है, नहीं, इस पर्सन की लाइफ में किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं है। इस पर्सन के पास सारे ही ऐशो आराम फैसिलिटीज़ मौजूद हैं और सारी ही चीज़ें मौजूद होने के बावजूद इस पर्सन को ना मन की शांति नहीं मिल रही है। ये पर्सन चाहता है कि इसकी लाइफ में हर वो चीज़ हो जिसे ये एक नज़र देखकर ही अगर पसंद करें तो वो इन्हें हासिल हो जाए, जिसकी वजह से इस पर्सन का नेचर फ्लर्टिंग टाइप का हो गया है। इन्होंने ये चीज़ इंसानों पर भी अप्लाई करनी स्टार्ट कर दी है, यानी कि ये फ्रेंडशिप्स बनाते हैं जो इन्हें पसंद आ जाता है उसके साथ फ्रेंडशिप कर लेते हैं और ज़्यादा टाइम तक उस फ्रेंडशिप को निभा नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से आपके रिलेशनशिप में भी ये प्रॉब्लम्स आई हैं। इस पर्सन का फ्लर्टिंग नेचर आपको पसंद नहीं था, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच दूरियां आनी स्टार्ट हुई हैं। इस पर्सन ने ही आपसे मूव ऑन कर लिया है, क्योंकि ये पर्सन आप किसी एक पर टिक कर नहीं रह पाता है, इसीलिए ये आपके और इनके रिलेशनशिप को भी निभा नहीं पाए हैं। तो ये पर्सन ना घूमता रहता है यहाँ वहाँ और तलाश करता रहता है नए नए लोग, नई नई चीज़ें, नई नई चीज़ें करने की कोशिश भी करते हैं। ये पर्सन इन दिनों परेशान है क्योंकि इनकी फैमिली इनको लगता है कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है, इनकी एक्टिविटीज़ पर नज़र रखे हुए है, जिसकी वजह से ये पर्सन काफ़ी परेशान है अपनी फैमिली को लेकर, क्योंकि ये पर्सन ना अपने मन की करना चाहता है, किसी को भी कमिटमेंट देना नहीं चाहता है, कमिटमेंट से भागता आया है, एक्शन लेने से भागता है।
जब कभी भी इसको ऐसा लगता है कि अब यहाँ पर इस पर्सन को कमिटमेंट देना पड़ेगा तो ये उस रिलेशनशिप से भी मूव ऑन कर जाते हैं। तो इस पर्सन का जो फ्लर्टिंग नेचर है ना, वो शायद आपको भी पसंद नहीं था। आपको धीरे धीरे ये बात पता चली इस पर्सन के बारे में कि ये पर्सन काफ़ी फ्लर्टिंग टाइप का है, जिसकी वजह से आपने भी इस पर्सन पे ज़्यादा ध्यान देना कम कर दिया, क्योंकि आप चाहते थे कमिटमेंट जो ये पर्सन आपको दे नहीं पा रहा था। आप एक ऐसे इंसान हैं जो जिसके साथ भी रिलेशनशिप में रहते हैं उसे पूरी ईमानदारी के साथ निभाते हैं। आप हमेशा ही जस्टिस करते आए हैं हर रिलेशनशिप में, चाहे वो आपकी फैमिली हो या फिर आपके रिलेशन हो या फिर आपके फ्रेंड हो, जिनके साथ भी आप रहते हैं पूरी शिद्दत से उस रिलेशनशिप को निभाने की कोशिश करते हैं। आपने इस पर्सन के साथ भी पूरी कोशिश की इस रिलेशनशिप को निभाने की, बट निभ नहीं पाई क्योंकि एक हाथ से तो ताली नहीं बजती ना। और इन्हीं रीजंस के चलते आपने इस पर्सन से मूव ऑन कर लिया या फिर धीरे धीरे इस पर्सन ने ही आपसे मूव ऑन कर लिया। अगर आज की इस पर्सन की फीलिंग्स की बात करें आपके लिए, तो ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहा है सुबह से ही। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप में ना एक अच्छी हस्बैंड या अच्छी वाइफ होने की सारी क्वालिटीज़ मौजूद हैं, क्योंकि ये पर्सन आपको द एम्प्रेस के रूप में देखता है। इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप काफ़ी केयरिंग स्वभाव के हैं। आपका जो नेचर है ना इस पर्सन के अपोजिट तो है, बट हाँ अगर इसके जैसा ही पार्टनर अगर इसको मिला ना तो इसकी ज़िंदगी ख़राब हो सकती है, इसकी लाइफ से खुशियाँ रूठ सकती हैं। तो ये पर्सन चाहता तो है आपका साथ, बट अभी नहीं चाहता है, जिसकी वजह से ये मूव ऑन कर गया था। आज सुबह भी ये पर्सन ये सोच रहा था कि आप इसके लिए सही लाइफ पार्टनर साबित होंगे। ये अगर कभी किसी को कमिटमेंट देंगे तो आप इनकी फर्स्ट चॉइस रहेंगे, जिसकी वजह से ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट करता रहता है ताकि आप अपने जीवन में आगे ना बढ़ पाएँ, स्टक रहें, इस पर्सन की ही यादों में रहें, इस पर्सन को ही याद करते रहें। और ये पर्सन जब कभी भी रिटर्न वापस आना चाहे आपकी ज़िंदगी में तो वापस आ सके। तो ये पर्सन आज सुबह भी आपको मैनिफेस्ट कर रहा था, आपको याद कर रहा था और ये पर्सन आप पर नज़र बनाए हुए है कि आप कहाँ, किसके साथ, किस रिलेशनशिप में हैं या फिर आप इस पर्सन का इंतज़ार कर रहे हैं, तो इसकी पूरी नज़र आप पर है। ओके व्यूअर्स, सो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई होगी, कुछ तो क्लैरिटी मिली होगी, कुछ तो रेजोनेट की होगी। मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Bye bye.